हे गाईस तो कैसे हो आप लोग तो आज हम बात करेंगे काफी खतरनाग अपडेट के बारे में जो की है Iron Man से रिलेटिब हमें Secret War में Iron Man दुबारा से देखने को मिलेगा जो की प्ले करेंगे उसको Robert Donnie जूनियर अब ये कहां confirm हुआ किसने ये बात बोली तो हर चीज के बारे में बात करेंगे तो चलिए start करते हैं बिना किसी introduction के तो सबसे पहले Emmerland City में Comic Con हुआ था साल 2030 में 2 March से लेके 5 March तक जिसमें की Mark Raffaello को बुलाया गया as a guest और उनसे फैंस ने पूछे कुछ कॉशन जिसमें की उनसे पूछा गया कि Robert Donnie जूनियर क्या हमें दुबारे से देखने को मिल सकते हैं या नई तो सबसे पहले हमें आपको बता दूँ कि Avengers End Game में आप सभी ने देखा होगे Robert Donnie जूनियर जो कि Iron Man का character play करते है वो मर चुके थे और Chris Evans ने retirement ले ली थी अपने character को ले कर ठीक है उनको old भी देखाय गया था पर उसके बाद काफी fans और भी hoping करने लग गए कि हमें ये दौनों character दुबारे से देखने को मिलेंगे तो ये सबाल पूछे गए Mark Ruffello से जो कि Hulk का character play करते हैं तो Mark Ruffello ने भाई ये सीधी भाषा में कह दिया के time machine अभी भी है और time travel का use अभी भी हो सकता है future में, secret war में, Robert Donnie जूनियर as Iron Man और Chris Evans as Captain America का दोनों ही देखने को मिल सकते हैं और ये main Avengers हैं, इनके मेंना कुछ भी नहीं हो सकता और आपको बता दूँ कि छोटा सा hint ये भी मिला है कि शायद हमें जो Robert Donnie जूनियर as Iron Man के role में देखने को मिलेंगे वो एक different universe के होंगे और different timeline के होंगे तो हमें हां, अर्थ 611 के Iron Man देखने को नहीं मिलने वाला है हमें different Iron Man देखने को मिलेगा पर character casting same होने वाली है तो hopefully Mark Raffaello ने जो बात कही है मजाक में कही है, जैसा भी कही है, वो सच हो और आने वाले time में हमें secret war में Iron Man दोबारे से देखने को मिलेगा और साथी साथ Chris Evans भी तो guys, यह update आपको जानकर कैसा लगा मुझे comment शेक्स में जरूर बताना और आपको और भी update जानने है तो मैं इस्टाग्राम को जाके follow कर सकते हो